भारतीय संस्कृति में नदियों को जीवनदायिनी कहा जाता है, क्योंकि नदियाँ धरती पर जीवन का एक प्रमुख स्रोत है। दुनिया की तमाम सभ्यताएँ नदियों के किनारे ही विकसित हुई। इसके अलावा नदियाँ बहुत सारे जलीय जीव जंतुओं के जीवन का आधार हैं। नदियों के इसी महत्व को समझते हुए सरकार ने नदियों के पुनरुत्थान को लेकर कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं, जिसका अब सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिल रहा है। हालाँकि आज के इस वीडियो में हम आपसे नदियों की बात नहीं करेंगे, बल्कि बात करेंगे हाल ही में बाराबंकी जिले में गोमती नदी के तट पर मिले दुर्लभ इंडियन skimmer पक्षियों के बारे में, जो कि आजकल यूपी में चर्चा का विषय बने हुए हैं। आज के इस वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले हम चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। 24 फरवरी की सुबह सुबेहा नामक स्थान पर इंडियन skimmer पक्षियों का झुंड देखा गया है। सुबेहा Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ से 75 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। साल 2022 में भी भारतीय वन्यजीव संस्थान के विशेषज्ञों की टीम ने पहली बार इसी क्षेत्र में सत्तावन इंडियन स्कीमर्स को देखा था। हालाँकि आश्चर्य की बात यह है कि गोमती नदी क्षेत्र इन पक्षियों का प्राकृतिक वास स्थान नहीं है, लेकिन ये पक्षी यहाँ क्यों वास कर रहे हैं ये जानना बहुत ही ज़रूरी है और इसके लिए भारतीय वन्यजीव संस्थान को शोध भी करना चाहिए। आपको बता दें कि भारतीय वन्यजीव संस्थान एक स्वायत्त संस्था है जो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत काम करती है। आइए अब आपको बताते हैं इंडियन स्कीमर्स के प्राकृतिक वास स्थान के बारे में। इंडियन स्कीमर्स नदियों के किनारे रेतीली भूमि पर वास करते हैं। बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के अनुसार ये पक्षी मूल रूप से चंबल नदी के किनारे वास करते हैं। नवंबर के महीने तक ये पक्षी नदी के किनारे पहुँच जाते हैं और यहाँ की रेतीली भूमि पर घोंसले का निर्माण करते हैं। मार्च तक इनके घोंसले का निर्माण चलता रहता है। मार्च अप्रैल का समय इनके प्रजनन काल का होता है। ये पक्षी मानसून आने तक यहीं रहते हैं और मानसून के आने से पहले जून के आखिर से लेकर जुलाई के पहले सप्ताह के बीच चूजों सहित प्रवास के लिए पंजाब, बिहार या असम के क्षेत्रों में चले जाते हैं। तो अगर इसे अब इस नज़रिए से देखा जाए तो अब मार्च का महीना ही आने वाला है, यानी इन पक्षियों का प्रजनन काम चल रहा है और अगर अपने ब्रीडिंग सीजन में ये पक्षी यहाँ पर आ रहे हैं तो इस बात की बहुत हद तक संभावना है कि वे गोमती नदी क्षेत्र को अपने निवास स्थल के रूप में देख रहे हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जीव स्वच्छ जलीय स्रोतों के ही पास अपने घोंसले का निर्माण करते हैं, इसलिए गोमती नदी के तट पर घोंसले का निर्माण नदी के साफ होने की ओर संकेत करता है। आइए अब आपको इस पक्षी के बारे में कुछ रोचक जानकारी बताते हैं। इंडियन skimmer को स्थानीय भाषा में पंचीरा कहा जाता है। अपनी नारंगी चोंच और काले सफेद रंग के शरीर की वजह से इन पक्षियों को आसानी से पहचाना जा सकता है।
भारत के अलावा ये पक्षी पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार में भी पाए जाते हैं। ये पक्षी कीटों और मछलियों को खाते हैं। ऐसा माना जाता है कि अपने बच्चों की सुरक्षा के प्रति ये पक्षी काफ़ी संवेदनशील होते हैं और उनकी सुरक्षा के लिए बाज तक से भिड़ जाते हैं। दुनिया में लगभग 2000 से 3000 की संख्या में इंडियन स्कीमर्स की प्रजाति पाई जाती है। वासस्थल के अभाव में विश्व में इनकी संख्या हालांकि अब लगातार तेजी से कम हो रही है, जिससे ये पक्षी लगभग लुप्तप्राय हो गए हैं। ऐसे में इन पक्षियों का गोमती नदी के किनारे अपना नया बसेरा खोजना इनके संरक्षण को और भी आसान करेगा। वैसे कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी, इसके बारे में हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथ ही ये बताना ना भूलें कि इंडियन स्कीमर्स को आपके इलाके में क्या कहते हैं या आपने कभी इस पक्षी को देखा है या नहीं।